है यह लो दोस्तों एक नई वीडियो आज हम बात करेंगे श्वेवखतर के स्टेटमेंट के उपर श्वेवखतर ने स्टेटमेंट दिये कि मैं अब जो हूँ रेडी हूँ और मैं अब किसी भी टाइप की कोचिंग के लिए अवेलेबल हूँ और मैं दुनिया के कोई भी कोचिंग कर सकता हूँ फास बॉलर्स को ट्रेन कर सकता हूँ क्योंकि मैं दुनिया के सब्सक्राइबलर हूँ और अभी तक मेरी तेज तरींग बॉलिंग का रिकार्ड किसी ने बीमत हो रहा अगर वो मुझे इंडिया से वाफर है औस्टेलिया से वाफर है मंगलादेश से हाफर है अभानिस्तान से हाफर है तो मैं वहाँ जाकर खुशी खुशी को ट्रेनिंग दूँगा और कोच और मेंटोर को ट्रेन करूंगा और यह काफी अच्छा डिसीजन है क्योंकि हम सब्सक्राइब के पास एग्रेशन एटिट्यूट और उसके पास जो बॉलिंग एट और कोई भी बॉर्ड मेरे सब राप्ता करता है कि अगर पीसीबी मुझसे राप्ता करते है तो मैं अपनी 110% सर्विस उस मूल को दूँगा और मेरे पास जितना भी एक्सपीरेश है मैं अपसे सारा एक्सपीरेश यह करूँगा और मैं तेज बॉलर फास बालर को इसा तैय वो टेस्ट और वंडे खेले और T20 वो कम से कम खेलेगा तो श्वयबक्तर का स्टेटमेंट काफी मुझे अच्छा लागा और काफी अग्रेसिव स्टेटमेंट हो क्यूंकि हम से को पता है श्वयबक्तर और PCB की फोड़िटा साल भी हुई है कि श्वयबक्तर ने PCB को बोल रहा है तपज़र रिजु की जो स्टेटमेंट था उसके बारे मैंने वीडियो बनाई हो जाकर आप देख सकते हैं लेकि श्वयबक्तर ने बोले कि अब मैं कोचिंग के लेडियो के मुझे दुनिया से जहां भी आफा रहा है मैं जाकर वहां के फास बालर्स को ट्रेन करूंगा तो काफी अच्छी स्टेटमेंट और मैं तो PCB से ही कहता हूँ कि श्वयबक्तर की सर्वेस को ले और पाकिस्त तरे तो में तो हुदी दूलियो मैं तेकिया, आला हाथ वस्या